इनके लब रंगी की निठाबरें थी के जिसने फरहान भाई मालूमिया करना चाहते हैं कि गले का बटन खुला रहता है नमाज में तो सूरत में नमाज होती है या नहीं होती और शैनी शैट के गले का बटन और इसी तरह एक सवाल और भी एक बहने पूछा था कि गले का बटन खुल कर नमाज पढ़ ले तो इमाम साब ने कहा कि आपकी नमाज जो हो नहीं होगी यहीं इस तरह नमाज पढ़ने से फायदा नहीं है तो पहले यह कि गले का बटन खुलन अगर नमाज जो हो जाएगी यानि अगर इससे नमाज फासिद या मकरू तहरीमी नहीं होगी नमाज इसके एदा हो जाएगी इसके लिए काइदा ये है कि जैसे ये नीचे का हिस्सा जो सीने का होता है अगर नमाज की हालत में ये खुला रखेगा बंदा तब नमाज मकरू होती है और जो गले का हिस्सा होता है जो अमूमन खुला ही रहता है मर्दों का तो उसमें नमाज में हरज नहीं होती तो इसी टरहे के से मुftिया अजम पाकिस्तान, मुफ्थी वकार अद्दिन, आद्री रहमत अलाई अले, वकार उल-फटावा के अंदर फर्माते हैं कि जो हसली होती हसली की हड़ी, उसके नीचे का हिस्सा सीना होता है, और उपर का हिस्सा गला होता है और गले को नमाज में खुले रखने में हरज नहीं है इसी तरह आला हजरत इमाम एहल सुन्नत इमाम इशको महबत इमाम एहमाद रजाखां फाजिल बरेल वी रहमत अले पतावर हज़िया शरीफ के अंदर भी इरिशात फरमाते है गले के तालुक से कि अगर कुर्टे के बटन वगेरा इसकदर के खुले हुए है उसमें सीना दिखता है या शाना दिखता है यानि यह कि एक पल्ला साइड में होता है और कंदा ववेरा नजर आता है तो इस सूरत में नमाज मक्रू होगी और अगर इसको पर दूसरा कपड़ा पहन रखा यानि यह अंदर के यह बटन खुले हुए हैं और उस पर कोई जवार कट जैकेट या बंडी पहन रखे जिस पूरे मुकमल बटन ढखे हुए हैं सिर्फ एक बटन गले का खुला हुआ है तो इस सूरत में नमाज हो जाएगी यानि कराहत यह मक्रूह तहरीमिया नमाज को फासिद करने वाला मसाला नहीं है लिबास के तालुक से आला अजरत ने काइदा और भी बयान फर्माया फताव भी मकरू होता है तो लिहाज अब यहां यह भी देख सकते हैं कि श्तरिफ एक बटन गले का खुला रखने से जो समाज में उसको बेद्वी तसवर नहीं किया जाता आवारा पन तसवर नहीं किया जाता हूं मोमन लोग खुला ही रखते हैं तो यह लिबास फिर जो हैं में और मकरू सुरत में होगे कि जैसे आजकल आवारा टाइप दो तीन बटन और सीने के खुल लिए चटके और कमीज को पीछे से उपर उठा कर गले को पूरा खूल लेंके बाद सड़क पे चलते हैं जिसको बेद्वी यह इजद्दार तो कम से कम उस शक्स को नहीं समझा जाता तो अगर यह आता नमाज में होगी तो नमाज मकरू होगी ज्यूंकि बटन ज्यादा खुलो जो इस सूरत में आप देख लेंगे अगर सिर्फ गले का बटन है तो इसमें नमाज हो जाएगी अब रहा है कि इमाम साहब का यह कहना अब परनवार बनाया अब परनवार बनाया